चलो भाई, तो एखन तक तो हमरे मन देखत रही कि सब्जी वाला जे फसल है ओकर खेती रोरे मन कैसे करब, ओकर में ढेर हमरे मन सब्जी मन कर बारे में जान ली। अब हमरे मन देखब मसाला मन कर खेती कैसे करल जाए। सब्जी फसल कर खेती रोरे मन कर ली, उके भाई रांधब तियन बनाब तो उकर में मसाला भी डालब। तो मसाला डाले के लगिन मसाला कर खेती रोरे मन कैसे करब, उकर उन्नत खेती कैसे करब, कौन कौन मसाला कर खेती करे हमरे मन के जाने के है से के जानू। हमरे मन जानब सौंफ, अजवाइन, धनिया और मेथी कर बारे में। सबसे आगे हमरे मन देखब सौंफ कर खेती कैसे करल जाए, उकर माटी कैसन रहे के चाहिए, उन्नत प्रभेद कौन कौन है। तो चलू, सौंफ लगिन माटी रहे के चाहिए बढ़िया पानी निस्कैया बलुई दोमट माटी। इकर अलावे कंपोस्ट और जैविक माइंद कर प्रयोग करके सोब नियर कर माटी में इकर खेती संभव है। इकर उन्नत प्रभेद है राजेंद्र सौरभ यू एफ बत्तीस, गुजरात सौंफ एक, सी ओ एक, लैम सिलेक्शन एक और दुई। इकर लगायक विधि का है, इके हमेशा सोचे सोच बुने के चाहिए। लगाए कर बेस बेरा है अक्टूबर और नवंबर। लगाए कर दूरी 50 सेंटीमीटर से 50 सेंटीमीटर और बिन दर रही 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर कतार विधि से। अब इतना कर के इकर में माइन देख है और उर्वरक देख है जिकर से फसल बढ़िया हो सके। तो कंपोस्ट 150 से 200 किलोग्राम प्रति हेक्टर, नेत्रजन 90 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्फुर 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर और पोटास 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर। पटायक लगिन का करे है, इकर ले तीन से चार धाव सौंप कर खेत के पटाए देख चाहिए। इकर से रोरे के उपजा बढ़िया भेटाई। उपज रोरे के मिली पंद्रह से बीस क्विंटल प्रति हेक्टर। ई तो होलक सौंप कर खेती। अब हमरे मन देखब अजवाइन कर खेती का लखे करे है। अजवाइन लगिन माटी रहे के चाही, ओहे बढ़िया से पानी निस्कैया बलुई दोमट माटी या कि कंपोस्ट या जैविक माइंद कर प्रयोग करके सोब नियर कर माटी में इकर खेती संभव है। इकर उन्नत प्रभेद है राजेंद्र मणि, लैम सिलेक्शन एक और दुई। इखो लगायक विधि है सोझे सोझ और लगायक कर बेरा है पंद्रह अक्टूबर से नवंबर कर मध्य तक। लगायक कर दूरी 30 सेंटीमीटर से 15 सेंटीमीटर। बिहिन दर रहे चाहिए तीन किलोग्राम प्रति हेक्टर। विधि ओहे कतार। इकर में माइंद और उर्वरक कितना मात्रा में देखे सके जानू। कंपोस्ट 150 से 150 किलोग्राम प्रति हेक्टर, नेत्रजन 50 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्फुर 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर, पोटास 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर। पटायक लगिन दो से तीन धाव इके पटायक चाहिए। उपज इकर से मिली रोरे के आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टर। अब हमरे मन देखब धनिया कर बारे में। धनिया लागिन माटी बढ़िया से पानी निस्कैया, बलुई दोमट माटी और जैविक या कि कंपोस्ट और जैविक माइंद कर प्रयोग करे में सब नियर कर माटी में इकर खेती संभव है। इकर उन्नत प्रभेद है राजेंद्र स्वाति, पंत हरितिमा, कुमारगंज सिलेक्शन, गुजरात धनिया एक। इखो सोझे सोझ बुन देव और लगाए कर बेस बेरा है 15 अक्टूबर से नवंबर कर मध्य तक और लगाए कर दूरी है 30 सेंटीमीटर से 20 सेंटीमीटर। बिहिन दर रहे चाहिए 20 किलोग्राम प्रति हेक्टर कतार विधि में। माइंद और उर्वरक कितना देखे, कंपोस्ट देखे 100 से 150 किलोग्राम प्रति हेक्टर, नेत्रजन 50 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्फुर 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर और पोटास 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर। इके पटायक लगिन तीन से चार धाव दरकार है। यदि रोरे मन तीन चार धाव इके पटाए देती तो धनिया कर खेती बढ़िया हुई और इकर से उपज रोरे के मिली 12 से लेके 15 क्विंटल प्रति हेक्टर। अजवाइन, सौंफ और धनिया कर खेती तो हमरे मन जान ली। अब आखिर में हमरे मन के जाने के मेथी कर बारे में। भाई मेथी के रोप के ओकर सागो खा ले बहुत बढ़िया लागेल। तो चलो इकर लागिन खेती में माटी कैसन चाहिए से के जानू। बढ़िया से पानी निस्कैया, बलुई दोमट माटी। इकरो में कंपोस्ट और जैविक माइन कर प्रयोग करे में सब नियर कर माटी में खेती कर संभव है। उन्नत प्रभेद है राजेंद्र क्रांति, सोनाली, राजेंद्र आभा, गुजरात मेथी एक और लगाए कर विधि है सोझे सोज और लगाए कर बेरा 15 अक्टूबर से नवंबर कर मध्य तक। लगाए कर दूरी रहे चाहिए 30 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर। बिहिन दर 20 किलोग्राम प्रति हेक्टर कतार विधि में। इकर में माइंद और उर्वरक कितना देखे से के जानू। कंपोस्ट 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर, नेत्रजन 25 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्फुर 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर, पोटास 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर। इखो दो से तीन धाव पटाए चाहिए और इतना करल बादे रोरे मन के इकर से उपजा भेटाई 15 से 16 क्विंटल प्रति हेक्टर।